हेलो दोस्तों, मैं हूँ ज्ञान और आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसी ट्रिक दोस्तों कि अगर आप जो है किसी को भी कॉल कर रहे हैं और वो जो है कॉल लगने पर जो है डायरेक्टली कॉल एंडेड हो रहा है, जैसा मुझे आ रहा है प्रॉब्लम। जैसे कि गाइस मैं किसी को भी कॉल करता हूं तो जैसे मैं कॉल करने के बाद ऑटोमेटिक जो है कॉल एंडेड हो रहा है, मतलब कॉल नहीं लग पा रहा है। अगर आपको भी इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, कैसे सोल्व करेंगे, कैसे ठीक करेंगे, video को कम्प्लीटली ज़रूर देखें, video को एंड तक जरूर देखें। अगर video अच्छी लगे video को लाइक कर देना, channel को subscribe कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं video को। तो गाइज अगर आपको जो है कॉल एंडेड की जो प्रॉब्लम आ रही है तो उसको कैसे फिक्स करेंगे, कैसे सोल्व करेंगे, तो इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले तो आपको जो है अपने मोबाइल में जो कॉल डायलर ऐप है उसके ऊपर लॉन्ग प्रेस कर देंगे। एंड लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है ऐप इन्फो का, उसे डायरेक्टली आप यहाँ पर चले जाएंगे ऐप इन्फो पर। एंड यहाँ पर जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर स्टोरेज यूजेज पर क्लिक करेंगे, क्लियर कैच और क्लियर डाटा कर लेंगे और इसको जो है फोर्स स्टॉप कर लेंगे। इतना करने के बाद अभी आपको जो है कॉल लगा के चेक नहीं करना है। सेकेंड मेथड क्या करना है, अब आपको जो है प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना है। एंड यहाँ पर आपको अब जो है अपने मोबाइल में अगर गूगल डायलर ऐप है आपके मोबाइल में तो यहाँ से आप जो है गूगल डायलर ऐप को सर्च करेंगे एंड यहाँ पर क्लिक करेंगे एंड उसको आपको यहाँ से अपडेट कर लेना है कुछ इस तरह से। एंड अपडेट करेंगे, अपडेट करने के बाद जैसे अपडेट हो जाएगा कंप्लीट, इसके बाद ओपन होने का ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पर आपके एंड इससे जो है आप इसको ओपन कर लेंगे। इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है गाइज कि आपको जो है अब थर्ड मेथड क्या करना है, आपको जो है अपने मोबाइल के सेटिंग में जाना है एंड सेटिंग में जाने के बाद मोबाइल नेटवर्क पर जाना है एंड मोबाइल नेटवर्क पर जाने के बाद यहाँ पर आपको जो है सिम स्लॉट को जो है सेलेक्ट करना है कॉलिंग में। अगर गाइज आपके पास मोबाइल में दो सिम है और एक सिम में आपके रिचार्ज है और एक में नहीं है, तो हो सकता है कभी-कभी क्या होता है कि कभी-कभी बाई मिस्टेक की वजह से जो है उसी सिम से कॉल लगने लग जाता है जिसमें रिचार्ज नहीं होता है, तो इसकी वजह से भी प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। तो कभी-कभी क्या करना है, आपको कॉलिंग को यहाँ से जो है सेलेक्ट कर लें जिस भी सिम में रिचार्ज है उसको करने के बाद एंड फिर से ट्राई करें। एंड इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है, अगर गाइज आप जो है किसी अदर पर्सन को कॉल कर रहे हैं एंड उसके जो है सिम में जो है अगर रिचार्ज नहीं है, माना कि वैलिडिटी का रिचार्ज नहीं हुआ, तो जो है ऑटोमेटिकली जो है आपका कॉल एंडेड हो जाएगा। कहीं कई बार बताता है कि आउटगोइंग सर्विस नहीं है उसके मोबाइल में जिसको कॉल कर रहे हैं, लेकिन कई बार नहीं दिखाया जाता है तो कॉल एंडेड ऑटोमेटिकल भी हो जाता है। तो ये इसी की वजह से होता है, तो आपको ये भी चेक कर लेना है। एंड अगर आपको फिर भी यही प्रॉब्लम आती है तो लास्ट मेथड आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में जो है अपने मोबाइल को जो है एक बार स्विच ऑफ करके एंड अगेन ऑन कर लेना है। स्विच ऑफ करके ऑन करने से आपकी सारी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। लेकिन अगर आपके मोबाइल में रिचार्ज नहीं होगा तो फिर आपकी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होगी। तो पहले आप अपने मोबाइल में रिचार्ज देखें, उसके बाद ही आप ऐसा करें। अगर ये video आपको अच्छी लगी हो, video को लाइक कर देना, channel को subscribe कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you watching in this video.